उस दिन आप ये समझ गए, कि आपकी हार और जीत के लिए आप स्वम ही जम्मेदार है, उस दिन आपको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता। पूजा करते हो, तो विश्वास करना सीखो, बोलने से पहले सुनना सीखो, खर्च करने से पहले कमाना सीखो, हार मानने से पहले फिर से कोशिश करना सीखो, रिष्टे बनाने से पहले निभाना सीखो, रोने से पहले किसी को हसाना सीखो और मरने से पहले खुलकर जीना सीखो एक खुशाल जीवन जीना हैं तो ये बाते याद रखना जल्दी माफ कर दो, धीरे धीरे विश्वास करो प्यार सच्चा करो, जोर से हसो और किसी के चहरे पर मुस्कुराहट लानी का मौका कभी न छोड़ो दो बातों में पक्के रहिए, इमान के और जुबान के दो चीजों को कभी न भूलिये, भगवान का नाम और दूसरों का सम्मान दो चीजों का ध्यान रखिये, कहिए वह जो सच्चा हो, और करिए वह जो अच्चा हो परिवार से बड़ा कोई धन नहीं, पिता से बड़ा कोई सलाकार नहीं मा से बड़ी, कोई चाओ नहीं, भाई से बड़ा कोई भागिदार नहीं, बहन से बड़ी, कोई शुबचिंतक नहीं पत्ती से बड़ा कोई दोस्त नहीं, परिवार के बिना कोई जीवन नहीं सयम हमारे चरित्र की कीमत बढ़ाता है, परंतु मित्र और परिवार हमारे जीवन की कीमत बढ़ाते है हमारे जीवन के दो प्रबल शत्रू क्रोध और चिंता है क्रोध से विवेक का नाश होता है तो चिंता से मनोबल का क्रोध से शांती का नाश होता है तो चिंता से सौंधर्य का सेवा करनी है तो घड़ी मत देखो, प्रसाद लेना है तो स्वाद मत देखो, सत्संग सुनना है तो जगह मत देखो, भलाई करनी है तो स्वार्थ मत देखो, समर्पन करना है तो दिल देखो, दिमाग मत देखो, और रहमत पानी है तो हर इंसान में इश्मर को देखो जो आपके पास है जिसका आपके लिए कोई मुल्य नहीं वो किसी जरूरत मन के लिए मुल्यवान हो सकता है आपके पास जो है उसकी इजब करना सीखिये क्या पता उसे पाने के लिए कोई रोज दडपता हो जो लोग तुमारी बुराई करते हैं वो सदैव करेंगे, करते ही रहेंगे, चाहे तुम अच्छा करो या बुरा, इसलिए शांच रहे कर कर्म करते रहो, निंदा से मत घबराओ, निंदा उसी की होती है जो जिन्दा है, मरने के बाद तो सिर्फ तारीफ होती है. सुखी जीवन की प्रार्थना करने के बजाए, प्रार्थना शक्ति को पाने के लिए किया करो, जो तुम्हें एक मुश्किल जीवन को सहन करने की शमता दे. अपने कर्मों में अपने आपको पूरी तरह से समर्पित कर दो, जिस काम को तुम शुब और उचित समझो, उसे खुल कर करो, पूर्ण समर्पंच से करो, चाहे वो भक्ती हो, विद्यार्जन हो, साधना हो, सेवा हो, तप हो, तपस्या हो, दोस्ती हो, ग्रस्ती हो, या फे प्रेम हो जो भी करो पूर तन्म्यता से करो कड़वी गोलियां चबाई नहीं जाती निगली जाती हैं उसी प्रकार जीवन में अपमान असफलता धोके जिसी कड़वी बातों को सीधे गटक जाओ उन्हें चबाते रहोगे अर्था सदैव उन्हें याद करते रहोगे तो जीवन कड़वा ही होगा पैसा तो सब कमाते हैं दुआएं भी कमाओ दुआ वहां कामाती है जहां पैसा काम नहीं आता जो अच्छा लगता है उसे गोर से मत देखो ऐसा नहों कि उसमें कोई बुरा ही निकलाए और जो बुरा लगता है उसे गोर से देखो संभव है कि उसमें कोई अच्छाई नजर आ जाए दुखी रहना हो तो हर किसी में कमियां खोजो और प्रसंद रहना हो तो हर किसी में गुण खोजो कुएं का पानी सब फसलों को एक समान मिलता है परन्तु फिर भी करेला कडवा गन्ना मीठा और इमली खट्टी होती है ये दोश पानी का नहीं है बीज का है ठीक वैसे ही सभी मनुष्य एक समान है परन्तु उन पर असर संसकारों कपड़ता है जो उचित हो वही करो जैसे आनंद के लिए उचित है मधुर संगी खाने के लिए गम पीने के लिए क्रोध निगलने के लिए अपमान जहवार के लिए नीते लेने के लिए ग्यान देने के लिए दान जीतने के लिए प्रेम धारन करने के लिए धैर त्रप्ति के लिए संतोश त्यागने के लोब करनी के लिए सेवा प्राक्त करने के लिए यश फैकने के लिए इर्शा छोड़ने के लिए मोहो रखने के लिए इज़त और बोलने के लिए सत्य ना तुम अपने आपको गले लगा सकते हो ना ही तुम अपने कंधों पर सर रख कर रो सकते हो एक दूसरे के लिए जीनी का नाम ही जिन्दगी है इसलिए वक्त दो उन्हें जो तुम्हें चाहते हैं दिल से सबका खयाल रखना पर अपनों भी खयाल रखना हमेशा मुश्कुराते रहना कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए